नुमिश्कार मैं डॉक्टर जिना वेकिन सीनियर कंसर्टरन गानकॉलोजिस्ट मनिपाल हॉस्पिटल गाजियबाद आज हम बात करेंगे अन्यमित महवारियों के बारे में हम अन्यमित महवारी कब बोलते हैं जब हमारी महवारी 24 दिन से कम या 40 दिन से ज्यादा हो अत्वा हर महीने बिल्कुल ही आन्यमित महवारी तब हम उसे बोलेंगे कि यह अन्यमित महवारी है अन्यमित होने के लिए कई वज़े हो सकती हैं कुछ कुदरती तोर पे और कुछ किसी बीमारी की वज़े से जो हमारी कुद्रती तोर पर अनियमित महावारी होती है वो hormonal changes की वज़े से होती है hormonal changes जो होते हैं normally हमारे होंगे जब बच्ची को मीनार्की होती है याने की puberty या जब उसको प्रथम बार महिना आई उस वक्त कुछ वर्ष लग जाते हैं 2-3 साल जब महावारी एक नियमित पैटर्ण पर आना शुरू होती है ततपश्चात जब बच्चे का जन्म होता है उसके बार भी hormonal changes को वापस set होने में कुछ महावश्य लगते हैं तब भी हमारी महावारी थोड़ी सी गरबर होती है और इसे हम normal ही समझते हैं जिसके लिए किसी उपचार की जरूरत नहीं तीसरी बार होती है जब बच्चे को exclusively breastfeed किया जाए उस स्थिती में या तो महीने बहुत देर में आते हैं या बिल्कुल ही आना रुख जाते हैं जिसमें दोनों ही स्थितियों में परिशान होने की कोई आवश्यक्ता नहीं इसको हम lactational amenorrhea बोलते हैं और तीसरी बार होता है जब महीने समाथ होने जा रहे हो यानि कि menopause हो रहा हो तो menopause होने से कुछ साल पहले हमारे महीने फिर से देर देर में आना शुरू होते हैं कम-कम आना शुरू होते हैं और ये सारी ही चीज़ें हमारी खुद्रती उसमें आती हैं जिनमें किसी treatment की आवश्यक्ता नहीं होती लेकिन कुछ केसे ऐसे होते हैं अन्यमित महावारी के जिनमें treatment की ज़रूत परती है यानि कि वो थोड़ी सी underlying health conditions उसमें हो जैसे कि PCOD PCOD आजकल पहुत common disorder lifestyle change जो देखने में आ रहा है इसमें हमारी ovaries में छोटी-छोटे से cysts बन जाते हैं जिसके कारण अन्डा पून गूप से नहीं बनता और जिसके कारण जो हमारी शरीर में normal estrogen hormone होना चाहिए वो नहीं हो पाता और testosterone level थोड़े बढ़ जाते हैं इस वज़े से हमारी महावारी अन्यमित हो जाती है irregular हो जाती है PCOS के अन्य सम्टम्स भी होते हैं जैसे एकने हुआ, weight changes हुए, excessive weight gain हुआ, insulin resistance है यह तमाम चीज़ें PCOD के साथ चुड़ी हुए है दूसरी वज़े होती है eating disorders या तो हम बहुत कम खाते हैं या अत्याधिक binge eat करते हैं दोनों ही स्थिति में या तो weight loss हो जाता है excessive या weight बढ़ जाता है बहुत जादा और दोनों स्थिति में periods खराब हो जाते हैं तीसरा reason होगा thyroid disorders या तो thyroid hyper हो जाए या hypo हो जाए यानि ही कम हो जाए या ज्यादा हो जाए नॉर्मल रिंज के बाहर होने पर thyroid के आपकी periods अनिमेद हो जाते हैं इसलिए कभी भी आपको अनिमेद महावारी हो तो तुरन डॉक्टर के पास जाए इनका इलाज बहुत मुश्किल नहीं है treatment के लिए हम क्या करते हैं बहुत सोटी चीजें हैं सबसे पहले हम अपनी diet कंट्रोल करते हैं हम binge eating बंद करते हैं हम मैदा आलू चावल इन चीजों पर कंट्रोल करते हैं सब कुछ खाते हैं लेकिन moderation में हमारा वजन एक निर्धारत limit के अंदर हो ना तो अतियाधिक कम हो ना करेगा उसके बाद हमें stress exercise जरूर करनी चाहिए stress relieving exercises rather हमें करनी चाहिए अत्यादिक exercise करने से भी हमारे खराब हो जाते हैं इतना ना करें कि आपका वेट आपके निर्धारत वजन से कम हो जाए इसलिए यह जरूर ध्यान रखें फिर कुछ उपाए हैं जो medically आपके लिए दिये जाते हैं आपकी nutritional deficiencies दूर की जाती है hormonal balance में लाने के लिए डॉक्टर आपको treatment देते हैं इसलिए treatment आप स्वयम अपने घर पे ना करें घर में करने के लिए स्रिफ दो चीज़े हैं अपनी डाइट का ख्यार रखें और निधारे एक्सराइज जरूर करें stress-busting activities में हिसा ले अन्यमत महावारी कॉमन चीज़ है लेकिन treatable है इसे परिशान ना हो अपने निकट के डॉक्टर से अवश्य संपद करें थैंक्यू